Hello to all of you, स्वागत है आप सभी का GD SCIENCE CLASSES में। बच्चों मैं हूं कुलदीप सिंह KD, आप लोगों से फिर से एक बार फिर से कम्युनिकेट कर पा रहा हूं इस लाइव माध्यम से, जिसमें कि हम लोग important सीरीज लेकर चल रहे हैं बायोलॉजी की, जिसमें कि पहला चैप्टर हम लोग डील कर रहे हैं पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन। ठीक है, इसके अंतर्गत जो भी क्वेश्चंस आपके बनेंगे वो हम यहाँ पर कवर अप करा रहे हैं, जो कि एग्जाम की दृष्टि से important है। एक तरीके की ये रिवीजन क्लास है आपकी बच्चा, ठीक है। तो यहां पर आज पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन, जो कि जनन इकाई से लिया गया एक चैप्टर है, पहला चैप्टर है आपका, और इसमें जो बहुविकल्पीय प्रश्न बनेंगे आपके वो किस तरीके के, वो हम लोग यहां पर डील करेंगे। सभी लोग कनेक्ट हो जाएं, सब लोग फटाफट। रामू सिंह कुशवाहा हेलो बेटा, सतपाल कश्यप गुड इवनिंग बेटा, Fiza Ali good evening, very very good evening. इकाई से लिया गया। आ, सभी लोग कनेक्ट हो जाएं। सभी का स्वागत है आज की इस क्लास में बच्चों। फटाफट आ जाओ सब लोग, ज्वाइन करिए, फिर उसके बाद हम लोग कंटिन्यू करते हैं क्लास को। देखिए बच्चों, एग्जाम की दृष्टि से बहुत सारे प्रश्न हैं, ठीक है। सभी का स्वागत है आज की इस क्लास में बच्चों। वेरी वेरी गुड इवनिंग। क्या मेरी वॉइस बिल्कुल क्लियर आ रही है बच्चों, बता दें एक बार। Monika good evening, very very good evening, very very good evening. चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास।
चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए बच्चों, जो यहां से जो एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस आपके बनेंगे पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन, क्योंकि अधिकतर आप जानते हैं कि ये चैप्टर थोड़ा हीरो है कह सकते हैं। शौरबेंद्र शुक्ला गुड इवनिंग बेटा। तो यहां पर आपके जो क्वेश्चंस बनेंगे important, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से important होंगे, उनकी बात करेंगे, ठीक है। असर अली गुड इवनिंग बेटा, good evening, very very good evening. चलिए आगे देखते हैं कि यहां पर जो कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से important है। तो किस तरीके से यहां पर जो बहुविकल्पीय प्रश्न है आपके वो किस तरीके से आएंगे, तो सभी लोग जवाब भी दें, आंसर भी करें, जो भी मैं क्वेश्चन यहां पर पुटअप करूं, ठीक है। तो चलिए आइए देख लेते हैं आज की इस क्लास को आगे बढ़ाते हुए बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए, बहुविकल्पीय प्रश्न जो होते हैं आपके एग्जाम में एक एक नंबर के आते हैं, जो बोर्ड एग्जाम्स हैं आपके क्लास ट्वेल्थ के, स्पेशली ध्यान दें बच्चों, ठीक है। तो यहां पर जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे, उसमें सबसे ज्यादा important आपको, हालांकि ये इससे आपको बहुत सारे छह से सात क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो कंफ्यूजन रहता है सर कि कौन सा सही है कौन सा सही नहीं है। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से क्वेश्चन मैंने कुछ कैटेगराइज किए हैं, ठीक है। तो आप लोग आंसर भी करिए, ठीक है, आंसर भी करते रहे सब लोग। रामू कुशवाहा सिंह कुशवाहा गुड इवनिंग बेटा। Ramesh hello, Alok Dikshit good evening, good evening, very very good evening. तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर, कौन बनेगा करोड़पति है। <laughs> तो पहला क्वेश्चन है, करा निम्नलिखित में से कौन सा भाग पुष्प के नर जनन अंग का प्रतिनिधित्व करता है? यानी कौन सा ऐसा भाग है जो कि नर जनन अंग का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व करता है। That mean कि कौन कौन से यहां पर आंसर है, देखिए चार ऑप्शन है आपके पास, पुमंग, गुरु बीजाणु, जायांग, परागण, ठीक है। यानी चार ऑप्शन है, नंबर ए है पुमंग, नंबर बी है जायांग, नंबर बी है, नंबर सी है गुरु बीजाणु और नंबर डी है परागण। तो ऐसा कौन सा भाग है पुष्प के अंदर जो कि नर जनन अंग का प्रतिनिधित्व करता है? तो आपको पता होना चाहिए कि नर जनन अंग को आप क्या बोलते हो, एंड्रोशियम कहते हो बेटा, क्या बोलते हो, एंड्रोशियम कहते हो। तो ये तो बहुत ही सरल क्वेश्चन हो गया कह सकते हैं। इसी तरीके से प्रश्न आएंगे अभी तो उनको डील करेंगे। तो सीधी सी बात है कि मेल पार्ट को आप क्या कहते हैं, मेल पार्ट को एंड्रोशियम कहते हैं, मेल पार्ट को एंड्रोशियम या पुमंग कहा जाता है। और जो मादा भाग होता है अर्थात फीमेल पार्ट होता है, फीमेल पार्ट को क्या बोलते हैं, गायनोशियम बोला जाता है, ठीक है। तो गायनोशियम यानी जायांग बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, जायांग बोलते हैं। तो याद रखिए, तो जो मेल सेक्स ऑर्गन की बात किया है तो मेल सेक्स ऑर्गन है, तो सीधी सी बात है यहां पर जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका कौन सा सही होगा, नंबर ए वाला कह सकते हैं। तो number A is a right option in this question, ठीक है। तो आप याद रखिए कि पुमंग जो होता है वो आ, मेल सेक्स ऑर्गन के रूप में फ्लावर के अंदर पाया जाता है। तो यहां पर राइट ऑप्शन इज पुमंग, यानी number A is a right option, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, आवृत बीजी पौधों में पुंकेसर है। आवृत बीजी पौधों में पुंकेसर है। नंबर ए है मादा जननांग है, नंबर बी है नर जननांग, नंबर सी है दोनों यानी A and B, and number D है इनमें से कोई नहीं। फटाफट कमेंट करें, जितने भी बच्चे देख रहे हैं हमें कमेंट करें फटाफट कि आवृत बीजी पौधों में पुंकेसर है, मादा जननांग है, नर जननांग है, नंबर सी दोनों या ए एंड बी है, या इनमें से कोई नहीं है। फटाफट आंसर करें। आप आंसर ए बी करके भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, पूरा लिखने की आवश्यकता नहीं है। क्वेश्चन, क्वेश्चन टू आंसर ए, इस तरीके से आप मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। तो आंसर करें सब लोग, चैट सेक्शन ऑन है, चैट सेक्शन ऑन है आपका, आंसर करें फटाफट सब लोग, फटाफट आंसर करें कि आवृत बीजी पौधे जो होते हैं उसमें पुंकेसर है, यानी एंजियोस्पर्म्स की बात कर रहा है बेटा। एंजियोस्पर्म्स में जो स्टेमन होते हैं वो हैं पुंकेसर हैं, पुंकेसर को स्टेमन कहते हैं, ठीक है, और आवृत बीजी को एंजियोस्पर्म कहते हैं, एंजियोस्पर्म याद रखिए, ठीक है। उत्सव मिश्रा ए बी दोनों, बाकी लोग भी आंसर करें बेटा। रामू कुशवाहा, सौरवेंद्र, अशर, आलोक दीक्षित, फिजा, सत्यपाल कश्यप, जितने भी ऐड हैं, जितने भी स्क्रीन पर दिख रहे हैं, सब लोग कमेंट करें बेटा। आवृत बीजी पौधों में पुंकेसर हैं, मादा जननांग है, नर जननांग है, दोनों हैं, ए एंड बी दोनों है, या इनमें से कोई नहीं। फटाफट आंसर करें, फटाफट आंसर करें। एक मिनट रुकिए बच्चों, तो आप लोग आंसर करिए एक मिनट, ठीक है, आंसर करिए सब लोग, कमेंट करें अपने अपने। हम्म, आंसर करिए। रामू कुशवाहा बोल रहे हैं ओनली बी, ओनली बी नर जननांग है। अच्छा, वेरी गुड। बाकी लोग?
मोनिका बी, बहुत अच्छी बात है। तो यहां पर आपको पता है कि पुंकेसर जो होता है किसमें पाए जाते हैं? पुंकेसर का समूह ही क्या कहलाता है? अभी हमने अभी पहला जो क्वेश्चन डील किया था उसमें आपने देखा था कि जो पुमंग होता है, पुमंग यानी एंड्रोशियम, एंड्रोशियम क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें पाए जाते हैं स्टेमन, यानी पुंकेसर पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? पुंकेसर। और पुंकेसर का समूह ही क्या कहलाता है? पुमंग कहलाता है, यानी एंड्रोशियम कहलाता है। तो सीधी सी बात है, यहां पर राइट ऑप्शन होगा नर जननांग। यानी क्या है बेटा, ये तो नर जननांग है ना, तो नर जननांग यहां पर राइट ऑप्शन होगा। पुमंग क्या होता है? मेल पार्ट है, that mean male sex organ है फ्लावर के अंदर कह सकते हैं। भाई अगर आप फ्लावर के बारे में जानते हैं तो आपको, अगर आपने, अ, फ्लावर आप जब बनाते हैं तो आप इस तरीके से बनाते हैं ना कि, अ, उसमें पंखुड़ियां इस तरीके से लगी होती हैं, हाँ, इस तरीके से पंखुड़ियां लगी होती, डील लगी होती है इस तरीके से, और इसके नीचे कैलिक्स लगा होता है, और इसमें इस तरीके से स्टेमेंस लगे होते हैं, इसी तरीके से तो होता। तो कहने करते हैं कि पुंकेसर क्या होते हैं? पुंकेसर का समूह ही पुमंग कहलाता है, और पुमंग क्या है? नर भाग है, यानी पुंकेसर क्या हुए? नर जननांग है, यानी मेल सेक्स ऑर्गन है। तो यहां पर B is a right option याद रखिए, ठीक है। तो यहां पर राइट ऑप्शन होगा बी, ठीक है, नर जननांग याद रखिए। गुड इवनिंग समीक्षा। अगला क्वेश्चन देखते हैं आगे, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगुणित कोशिका है, बहुत ही important क्वेश्चन है। अगुणित कोशिका है, number A tapetum, number B पराग मात्र कोशिका, नंबर सी पराग कण, नंबर डी पराग कोश। फटाफट आंसर करें। अगुणित कोशिका है, हैप्लॉइड सेल है, हैप्लॉइड सेल है, यानी अगुणित कोशिका है जिनके अंदर क्रोमोसोम की नंबर आधी है, जिनके अंदर गुणसूत्रों की संख्या आधी है। तो जिनके अंदर जो गुणसूत्र की संख्या आधी रहती है तो उनको आप हैप्लोइड सेल्स कहते हैं, that mean अगुणित कोशिका कहते हैं। तो टैपिटम आप जानते हैं एंथर बॉल होती है और एंथर बॉल डिप्लॉइड होती है, ये तो होगी नहीं। टैपिटम क्या करती है बेटा, मैंने पिछले सेशन में बताया था, जितने भी बच्चे देख रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखिए कि ये जो क्वेश्चन छोटे छोटे हैं ये बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन को डील करा देते हैं, याद रखिए। तो आप ये मत सोचिए कि अरे सर तो ऑब्जेक्टिव पढ़ा रहे हैं, इनको पढ़ के क्या एग्जाम क्रैक करेंगे। अरे बेटा यहां से आपकी मेमोरी का जो आईक्यू लेवल है ना वो बढ़ेगा, याद रखिए, ठीक है। हाँ, तो टैपिटम क्या होता है? टैपिटम एक लेयर है, किसमें पाई जाती है? एंथर बॉल में, यानी पराग जो स्तर होता है उसका ये लास्ट वाला स्तर होता है कह सकते हैं, जो कि लघु बीजाणु धानी के चारों तरफ पाया जाता है, जो कि मध्य स्तर से भोजन को परा परागकणों तक पहुंचाने का काम करता है, याद रखिए। तो टैपिटम तो डिप्लॉइड होती है, टू एन होती है, ये तो होगी नहीं। पराग मात्र कोशिका, सीधी सी बात है कि जो, जो परागधानी है यानी लघु बीजाणु धानी है, वो सीधी सी बात है कि वो डिप्लॉइड होगी, तो ये भी तो नहीं होगा। परागकण, परागकण जो होते हैं पॉलन ग्रेन जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? पॉलन ग्रेन। अब पॉलन ग्रेन कैसे बनते हैं? पर पॉलन ग्रेन कहां बनते हैं? पराग मातृ कोशिका में बनते हैं, सीधी सी बात है। पराग मातृ कोशिका में बनेंगे। आप जानते हैं कि पर, जब इसमें कौन सी प्रोसेस होती है पराग मातृ कोशिका में? मियोसिस होता है। भाई आप जानते हैं कि पॉलन मदर सेल जो होता है, यानी पराग मातृ कोशिका, पॉलन मदर सेल जो होता है ये डिप्लॉइड होता है, ठीक है। और जब इसमें क्या होता है बेटा, मियोसिस होता है, यानी अर्धसूत्री विभाजन। कौन सी विभाजन होता है बेटा, कौन सी विभाजन होता है पॉलन मदर सेल में? मियोसिस होता है। तो आप जानते हैं कि यहां पर चार टाइप के स्पोर्स बनते हैं, अर्थात परागकण बनते हैं, और जो कि कैसे होते हैं? टेट्राड फॉर्म में होते हैं। आपने पढ़ा भी होगा, टेट्राड फॉर्म में पढ़ा है ना सबने, इस तरीके से। तो टेट्राड फॉर्म में जो, जो पॉलन ग्रेन्स जो होते हैं वो बनते हैं टेट्राड फॉर्म में, याद रखिए, ठीक है। तो यानी चार बने हैं। अब सीधी सी बात है, जो चार स्पोर्स बने ये होते हैं हैप्लोइड। कैसे होते हैं? हैप्लोइड बनते हैं। अब याद रखिए कि एक होता है माइटोसिस डिवीजन, एक होता है मियोसिस डिवीजन, एक होता है माइटोसिस, एक होता है मियोसिस। माइटोसिस में क्या होता है? माइटोसिस में एक कोशिका से दो कोशिकाएं बनती हैं, एक कोशिका से दो कोशिका बनती है, और ये कोशिका डिप्लॉइड होती है, और जो इनसे जो इनसे जो बनने वाली कोशिकाएं होती है वो भी डिप्लॉइड होती हैं, याद रखिए। लेकिन अगर हम मियोसिस की बात करें, द ग्रेट एक्सपेरिमेंट, नमस्ते बेटा, नमस्ते। तो अगर हम बात करें माइटोसिस की, तो माइटोसिस में क्या होता है? एक डिप्लॉइड सेल, एक द्विगुणित कोशिका, मियोसिस जब होता है ना, मियोसिस की बात कर रहे हैं, तो मियोसिस जब होता है किसी भी सेल के अंदर, तो कोई डिप्लॉइड सेल डिवाइड होकर क्या करती है? चार हैप्लोइड सेल्स का फॉर्मेशन करती है। हैप्लोइड मतलब जिनके अंदर गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है, याद रखिए। और याद रखिए, तो अब सीधी सी बात है, परागकण ठहरा, परागकण कैसे बना है? परागकण बना है पराग मात्र कोशिका के विभाजन से, सीधी सी बात है। तो यहां पर जो परागकण होंगे वो कैसे होंगे? अगुणित होंगे। अगुणित का मतलब क्या है? अगुणित का मतलब है कि इसके अंदर गुणसूत्र की संख्या आधी पाई जाएगी। तो हमने यहां पर कहा कि हैप्लोइड कोशिका है, यानी हैप्लोइड सेल है, यानी अगुणित कोशिका है। तो आप क्या बताएंगे? आप बताएंगे कि सर परागकण जो होता है, पॉलन ग्रेन जो होता है, वो एक अगुणित कोशिका है। अब पराग कोश की बात करें तो पराग कोश तो मेन ही चीज है, कह सकते हैं। एंथर भैया, एंथर तो डिप्लॉइड ही होता है। तो ये सब डिप्लॉइड स्ट्रक्चर है। डिप्लॉइड का मतलब इनके अंदर, इसके अंदर भी देखिए, इसके अंदर भी द्विगुणित द्विगुणित कोशिका पाई जा रही है, डैट मीन इनके अंदर क्रोमोसोम की नंबर पूरी है, इसके अंदर भी क्रोमोसोम नंबर पूरी है। लेकिन परागकण जो होता है ये हैप्लोइड होता है, याद रखिए। तो अगुणित कोशिका कौन सी है? पराग, पराग कण जो होता है, पॉलन ग्रेन होता है, वो आपका हैप्लोइड होता है, याद रखिए, ठीक है। हम्म, थैंक यू। हाँ, सी यानी यहां पर C right option, C is a right option, याद रखिए। तो परागकण यहां पर राइट ऑप्शन होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसी तरीके से। हेलो बेटा अर्पित, अयान सर आज बहुत स्मार्ट लग रहे हैं, थैंक यू बेटा, थैंक यू।
चलिए अगला क्वेश्चन, एक प्रारूपिक आवृत बीजी परागकोश में, आवृत बीजी, आवृत बीजी का मतलब एंजियोस्पर्मिक, एंजियोस्पर्म है ना, पुष्पीय पौधों की बात करें, परागकोश का मतलब एंथर की बात कर रहे हैं, और एंथर में लघु बीजाणुधानी यानी माइक्रोस्पोरेंजिया की बात कर रहा है, माइक्रोस्पोरेंजिया, माइक्रोस्पोरेंजिया की बात कर रहा है। याद रखिए क्वेश्चन बहुत important है, इसलिए लाइक कर दो सब लोग, ठीक है। तो एक प्रारूपिक आवृत बीजी परागकोश में लघु बीजाणुधानियां की संख्या होती है, एक होती है, दो होती है, तीन होती है, चार होती है। कमेंट करो फटाफट, चौथा क्वेश्चन जो है आपका, इसका कमेंट करो फटाफट। गुड इवनिंग। तो कहने का अर्थ यह है कि एक प्रारूपिक परागकोश में लघु बीजाणुधानियों की संख्या होती है, यानी कितनी माइक्रोस्पोरेंजिया एक एंथर के अंदर पाई जाती हैं। आप जानते हैं कि एक स्टेमन होता है, तो स्टेमन में क्या क्या पाया जाता है, ये स्टेमन है तो स्टेमन आप जानते हैं ये फिलामेंट हो गया, तंतु हो गया, फिलामेंट हो गया एंथर स्टेमन के अंदर, पुंकेसर के अंदर, याद रखिए, सॉरी इसको मैं मिटा देता हूं। हम्म, स्टेमन के अंदर क्या क्या होता है, स्टेमन के अंदर आप तीन भाग होते हैं ना बेटा, कितने भाग होते हैं स्टेमन के अंदर? तीन भाग होते हैं। कौन कौन से भाग होते हैं? एक तो फिलामेंट होता है जो कि डंडी डंडी नुमा स्ट्रक्चर होता है, non fertile part, sterile part, और जो ये फूला हुआ भाग होता है इसको एंथर बोलते हैं, इसको हिंदी में बोलते हैं पराग कोश, क्या बोलते हैं? पराग कोश बोलते हैं। और फिलामेंट को तंतु बोलते हैं। और पराग कोश के अंदर क्या पाई जाती हैं? लघु बीजाणुधानियां पाई जाती हैं। आपको भैया पिछले वाले क्वेश्चन में आपने देखा था कि जब हम इसको कट करते हैं, इसका सेक्शन काटते हैं, तो आपको कुछ इस तरीके का व्यू दिखाई देता है, इस तरीके का दिखाई देता है ना। तो आपने, आपको इस तरीके से डायग्राम भी बनाया था, आपने बनाया था ना सब लोग। तो सीधी सी बात है कि एक पराग कोश में, एक आवृत बीजी पराग कोश में अधिकतर ज्यादातर चार माइक्रोस्पोरेंजिया पाई जाती है। कितनी पाई जाती है? चार माइक्रोस्पोरेंजिया, याद रखिए, ठीक है। स्पेशली डाइथीकस स्टेमन के अंदर। डाइथीकस और मोनोथीकस के बारे में कौन जानता है? कमेंट करके बताए जरा फटाफट। डाइथीकस और मोनोथीकस जो पुंकेसर होते हैं, स्टेमन होते हैं, वो उनके बारे में बताइए, पता है किसी को? देखिए डाइथीकस का मतलब होता है कि दो लोब वाला, दो पालियों वाला। और याद रखिए कि जब, जब पालियां की बात आती है तो पालियों में दो माइक्रोस्पोरेंजिया यानी दो लघु बीजाणुधानी पाई जाती हैं। तो याद सीधी सी बात है कि यहां पर अधिकतर डाइथीकस स्टेमन ही पाया जाता है। डाइथीकस ज्यादातर स्टेमन प्लांट्स के अंदर, जो यानी जो पुष्पीय पौधे हैं उनके अंदर अधिकतर यही पाया जाता है। तो यहां पर राइट ऑप्शन क्या होगा बेटा? नंबर चार वाला, यानी जो, सॉरी जो चार का चार जो है, यानी नंबर डी का फोर जो है, यहां पर राइट ऑप्शन होगा। दैट मीन एक प्रारूपिक आवृत बीजी परागकोश में, यानी एक प्रारूपिक मतलब जो अधिकतर जो पुष्प है उनमें चार माइक्रोस्पोरेंजिया ही उनके एंथर में पाई जाती है, याद रखिए, ठीक है। तो राइट ऑप्शन इज डी. अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न, हाँ करा परागकण मात्र कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या होती है। परागकण मात्र कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या होती है, यानी परागकण मात्र, परागकण नहीं पूछा है, परागकण मात्र कोशिका। समझिए क्वेश्चन, समझिए, कंफ्यूज कर रहा है बेटा ये, ये क्वेश्चन कंफ्यूज कर रहा है। ये क्वेश्चन कैसे कंफ्यूज कर रहा है? देखिए परागकण मात्र कोशिका यानी पॉलन मदर सेल की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? Pollen mother cell, pollen mother cell. और आप जानते हैं इसी में होता है मियोसिस, और मियोसिस होता है तो क्या बनता है? चार स्पोर्स बनते हैं, याद रखिए। कितने? टेट्राड फॉर्म में चार स्पोर्स बनते हैं, यानी चार परागकण बनते हैं जो कि टेट्राड फॉर्म में पाए जाते हैं। किस फॉर्म में पाए जाते हैं? टेट्राड रूप में। और ये टेट्राड फॉर्म के जो, जो यानी जो स्पोर्स होते हैं बेटा, ये हाँ वो होता है, कोई दिक्कत नहीं। तो जो टेट्राड फॉर्म में जो स्ट्रक्चर होता है, ये जो स्पोर्स होते हैं ये हैप्लोइड होते हैं सारे के सारे, यानी प्रत्येक पॉलन ग्रेन हैप्लोइड होता है, नहीं अगुणित होता है, अर्थात उनमें गुणसूत्रों की संख्या क्या होगी? आधी होगी कह सकते हैं, ठीक है। तो लेकिन यहां पर पूछ रहा है कि परागकण मात्र कोशिका, यहां पर पॉलन मदर सेल की बात कर रहा है, ना कि हम यहां पर पॉलन ग्रेन की बात कर रहे हैं, पॉलन ग्रेन की बात नहीं कर रहे, पॉलन्स की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं परागकण मात्र कोशिका की। सीधी सी बात है कि पॉलन मदर सेल होते हमेशा याद रखिए डिप्लॉइड होती है, टू एन होती है। तो यहां पर राइट ऑप्शन होगा नंबर बी, याद रखिए। तो नंबर बी जो होता है राइट ऑप्शन होता है, याद रखिए, ठीक है। तो right option is number B is right option, that mean द्विगुणित होगा, यानी परागकण मात्र कोशिका में जब मियोसिस की प्रक्रिया होगी, अर्धसूत्री विभाजन होगा, तभी चार आपके परागकण का निर्माण होगा, याद रखिए, ठीक है। तो ये बहुत ही important बात है, ये छोटी सी बात है, लेकिन अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो ये important बात आप भूल जाएंगे, याद रखिए, ठीक है। हेलो, तो कहने का अर्थ ये है कि ये बहुत important बात है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, इसी तरीके से सॉल्व करते चलिए। हाँ, करा किसी पराग कोश की लघु बीजाणुधानी की बाह्यतम व सबसे भीतरी परतें क्रमशः होंगी, यानी किसी पराग कोश, कोई भी एंथर है बेटा, कोई भी एंथर की बात कर रहे हैं, किसी की परागकोश की बात कर रहे हैं, कोई भी एंथर है, यानी पराग कोश बोलते हैं एंथर को, पराग कोश एंथर को कहा जाता है। तो कोई भी पराग कोश है उसमें जो लघु बीजाणुधानी पाई जाती है, दैट मीन हम यहां पर इसका सेक्शन बना लेते हैं, उसकी काट बना लेते हैं। पराग कोश जो पाए जाते हैं इस तरीके से होते हैं ना, इस तरीके से होते हैं, इसी तरीके से तो होता ना। हाँ, आप जानते हैं कि बाहरी लेयर होती है एपिडर्मिस, एंथर बॉल में यानी एंथर भित्ति में, परागकोश भित्ति में सबसे बाहरी लेयर कैसी होती है बेटा, आप जानते हैं एपिडर्मिस, और थोड़ी सी इसके अंदर वाली जो होती है वो कैसी होती है, उसको एंडोथीशियम कह देते हैं। आप क्या बोल देते हैं, एंडोथीशियम बोल देते हैं, एंडोथीशियम, समझते रहना सब लोग, हाँ एंडोथीशियम कहते हैं। और इसके अंदर वाली एक और होती है, ये वाली, ये वाली जो, ये वाली जो दिख रहा है ना आपको, ये सब, ये सब, ये मध्य स्तर होता है, दैट मीन मिडल लेयर होती है। और एक ऐसी होती है जो जिसमें कि, अ, माइक्रोस्पोरेंजिया के चारों ओर पाई जाती है, ये माइक्रोस्पोरेंजिया मैंने बना दी, तो यानी ये वाले जो लेयर है ये होती है टैपिटम लेयर। चार लेयर होती ना, एपिडर्मिस, एंडोथीसियम और मिडल लेयर और टैपिटम लेयर, चार ही लेयर तो होती है। पूछ, पूछ क्या रहा है, क्वेश्चन क्या करा, किसी पराग कोश की लघु बीजाणु धानी की बाह्यतम व सबसे भीतरी परतें क्रमशः होंगी, तो कौन सी होंगी बताइए, याद रखिए। करा सबसे बाहरी और सबसे भीतरी आपको बतानी है। करा माइक्रोस्पोरेंजिया की सबसे बाहरी और सबसे भीतरी बतानी है। तो सीधी सी बात है कि माइक्रोस्पोरेंजिया के सबसे बाहरी जो ये माइक्रोस्पोरेंजिया है, ये क्या है, सूक्ष्म बीजाणुधानी, ये नहीं है, ये नहीं है, जो मैंने बना दिया है ये नहीं है, ये वाली देखिए, ये वाली, ये माइक्रोस्पोरेंजिया गोल गोल दिख रहे हैं ना, ये माइक्रोस्पोरेंजिया है, यानी लघु बीजाणुधानी माइक्रोस्पोरेंजिया। तो इसके बाहर की परत बतानी है आपको और इसके अंदर की परत बतानी है। तो सीधी सी बात है कि माइक्रोस्पोरेंजिया की जो सबसे बाहरी परत होती है एंथर वॉल में, वो कौन सी होती है, एपिडर्मिस होती है, ठीक है। और सबसे आंतरिक परत कौन सी होती है, टैपिटम लेयर होती है। तो यानी एपिडर्मिस एंड टैपिटम जो होती है ये क्रमशः परतें होंगी, यानी लघु बीजाणुधानी में बाह्यतम एपिडर्मिस लेयर पाई जाएगी और सबसे भीतरी कौन सी लेयर पाई जाएगी, टैपिटम लेयर पाई जाएगी, ठीक है। तो टैपिटम लेयर सबसे अंदर है, हाँ बेटा टैपिटम लेयर सबसे अंदर है और एपिडर्मिस लेयर सबसे बाहर पाई जा रही है, याद रखिए, ठीक है। तो यहां पर right option is, uh, number D, epidermis and tapetum, ठीक है। तो राइट ऑप्शन इज, uh, यहां पर राइट ऑप्शन क्या होगा, एपिडर्मिस होगा। अरे मैं इसको मिटाई देता हूं, इसको हाईलाइट कर देता हूं। तो right option is epidermis and tapetum, that mean D, D is a right option, ठीक है। जिसको नोट भी करते रहे तो बेस्ट रहेगा, कह सकते हैं। हाँ गुड, वेरी गुड, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न, छह क्वेश्चन, अ, हो गए हैं हमारे। अगला प्रश्न है, हाँ बहुत अच्छा क्वेश्चन आया। कह रहा 200 लघु बीजाणुओं के निर्माण के लिए, यानी 200 लघु बीजाणु का मतलब है कि यहां पर माइक्रोस्पोर्स की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है, माइक्रोस्पोर्स अर्थात परागकण की बात कर रहा है, पॉलन ग्रेन, यानी 200 परागकण के निर्माण के लिए प्रकार्यात्मक, अ, प्रया-, प्राकार्यात्मक लघु बीजाणु मातृ कोशिकाओं यानी माइक्रोस्पोर मदर सेल, माइक्रोस्पोर या पराग, अ, परागकण मातृ कोशिकाएं आप इसको बोल सकते हो या परागधानी कह सकते हो, माइक्रोस्पोर मदर सेल, इसको आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं, में कितने अर्धसूत्री विभाजन होंगे, यानी कितने मियोसिस होंगे तब यहां पर आपको 200 लघु बीजाणु प्राप्त होंगे। आप जानते हैं कि मियोसिस पहले आप समझिए, मियोसिस मतलब अर्धसूत्री विभाजन, अर्ध सूत्री विभाजन आप जानते हैं, अर्धसूत्री विभाजन कहते हैं, ठीक है। अर्धसूत्री विभाजन में क्या होता है, एक कोशिका जो होती है, एक डिप्लॉइड सेल जो होती है, वो कितनी बना देती है, चार हैप्लॉइड सेल्स बनाती है, चार हैप्लॉइड सेल्स बनाती है, याद रखिए चार बनाती है ना। एक, एक कोशिका यानी एक सेल जो होती है, यानी एक लघु बीजाणु मातृ कोशिका क्या करती है, चार पराग कणों का निर्माण करती है। अब सीधी सी बात है, 200 है तो आप क्या करेंगे, क्या करेंगे, कैसे आप डिफाइन करेंगे इसको, कोई बताए, ऑप्शन बताए फटाफट इसका। तो हमें 200 माइक्रोस्पोर्स यानी 200 परागकण बनाने के लिए हमें कितनी बार विभाजन करना पड़ेगा, कितने विभाजन होंगे लघु बीजाणु मातृ कोशिकाओं में, अर्थात पॉलन मदर सेल में। पॉलन मदर सेल भी कह सकते हो, माइक्रोस्पोर मदर सेल भी कह सकते हो, पॉलन मदर सेल भी कह सकते हो या माइक्रोस्पोर मदर सेल भी कह सकते हो। तो इसमें कितने विभाजन होंगे तब आपको 200 माइक्रोस्पोर्स प्राप्त होंगे, बताइए फटाफट, कमेंट करें। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बेटा, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यानी 200 माइक्रोस्पोर्स यानी 200 परागकण के निर्माण के लिए प्रकार्यात्मक लघु बीजाणु मातृ कोशिकाओं में यानी पॉलन मदर सेल में कितने मियोसिस डिवीजन होंगे, यानी कितने मियोसिस यानी अर्धसूत्री विभाजन होंगे, फटाफट बताएं। मोनिका कह रही है बी, मोनिका बी बोल रही है। बाकी लोग भी बताएं बेटा, बाकी लोग भी बताएं कि कितने विभाजन होंगे जिससे कि 200 पॉलन ग्रेन यानी परागकण का यहां पर निर्माण हो जाए, कह सकते हैं। कितने होंगे? हम्म, याद रखिए। अब यहां पर इसको निकालने के लिए एक तो तरीका यह है कि 200 परागकण है आपके, इसको बनाने के लिए कितने चाहिए हमें। आप जानते हैं कि एक मियोसिस में कितनी कोशिकाएं बनती हैं, चार बनती हैं, तो चार से आप भाग कर दीजिए, 200 को चार से भाग कर दीजिए, चार पंजे बीस, कितना आ गया 50, यानी 50 विभाजन होंगे, 50 विभाजन होंगे तो क्या होगा, 200 हमें माइक्रोस्पोर्स प्राप्त होंगे, ठीक है। हाँ प्रभा देवी नमस्ते, हेलो ग्रेट एक्सपेरिमेंट भैया।
अरे आप लोग क्यों बातें इस तरीके से कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने कहा 200 पॉलन ग्रेन बनाने के लिए कितने, 50 आपको चाहिए होंगे, 50 बार विभाजन होगा कोशिकाओं के अंदर था, अर्थात लघु बीजाणु धानी में 50 बार जब होगा विभाजन तब ये क्या होगा, तब कंडीशन अप्लाई होगी, तब यहां पर 200 आपके पॉलन ग्रेन यानी परागकण बनेंगे। तो right option is number B, यानी 50 बार जब अर्धसूत्री विभाजन होगा लघु बीजाणु धानी में तब आपको यहां पर प्राप्त होंगे दो सौ, 200 लघु बीजाणु यानी माइक्रोस्पोर्स। यानी यहां पर, अ, जो लघु बीजाणु मातृ कोशिकाएं उसमें कितने विभाजन होने चाहिए, 50 टाइम, 50 टाइम्स, ठीक है। हाँ, तो हमने क्या किया, 200 को 4 से गुणा कर भाग कर दिया, सॉरी। तो 4 क्यों किया, आप जानते हैं कि एक विभाजन में कितने, कितनी सेल्स मिलती है एक विभाजन में। मान लीजिए एक कोई कोशिका है, इसमें विभा-, विभाजन हुआ तो एक कोशिका से कितनी कोशिका बनती है, 4 बनती है ना। तो मैंने 200 को 4 से भाग कर दिया, निकल आया बेटा अच्छे तरीके से। या और कोई भी इसमें कंडीशन आप अप्लाई कर सकते हो। कुसुमा बेटा नमस्ते। तो बहुत ही important क्वेश्चन है कि नहीं, इस तरीके से क्वेश्चन आपको घुमा फिरा सकता है, याद रखिए, ठीक है। इस तरीके से भी क्वेश्चन आएंगे। तो यहां पर राइट ऑप्शन इज 50, नंबर बी। अगला प्रश्न देख लेते हैं। करा 112 लघु बीजाणु के निर्माण के लिए लघु बीजाणु मातृ कोशिकाओं में कितने विभाजन होंगे, कितने विभाजन होंगे जिससे कि आज जो 112 माइक्रोस्पोर्स बन जाएंगे। अपने आप भी भाई आप लोग, आप लोग कमेंट करो, अब आप लोग कमेंट करो, अपने आप कमेंट करो फटाफट। हम्म, कमेंट करो सब लोग, कमेंट करिए सब लोग। अ, कमेंट करें कि 112 लघु बीजाणु के निर्माण के लिए, अ, जो आपकी पॉलन मदर सेल है उसमें कितने मियोसिस डिवीजन होंगे, फटाफट बताएं भैया, सब लोग बताओ भाई। गलत बात है ये, बहुत गलत बात है कि आप लाइव सेशन ले रहे हैं और आप लोग बता नहीं रहे हैं, अच्छा नहीं लग रहा है भाई, फीलिंग नहीं आ रही बिल्कुल भी। भाई आप लोग सपोर्ट करें, पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, रिवीजन करें, तभी तो अच्छा लगेगा ना। अरे आप भले ही गलत बताइए, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें बेइज्जती वाली बात नहीं है, ठीक है। हाँ, फिजा अली बोली ऑप्शन बी है, ऑप्शन बी है। बाकी लोग भी बताएं भाई, अपना अपना, आ, ऑप्शन दे। चैट सेक्शन ऑन है, हाँ जल्दी दे फटाफट।
चलिए, तो सभी ने ऑप्शन दिया कि नहीं दिया? मोनिका बोल रही है 28, रामू सिंह कुशवाहा बोल रहे हैं बी, बिजाली 28, सत्यपाल कश्यप बी, अनुज कुमार मौर्य बी सही है। <clears throat> वेरी गुड। आप जानते हैं कि एक द्विगुणित कोशिका से चार अगुणित कोशिकाओं का निर्माण होता है, चार अगुणित कोशिकाओं का निर्माण होता है। तो चार से आप क्या करेंगे? भाग कर देंगे ना। हाँ गुड। तो यहां पर राइट ऑप्शन इज 28, ठीक है। तो 28 is the right option, clear, बहुत अच्छी बात है। अगला प्रश्न, अंड समुच्चय के निर्माण में कौन सहायक है? एग एपरेटस, एग एपरेटस, अंड उपकरण जिसको बोलते हैं, जिसमें कि क्या क्या होता है बताओ। करा अंड समुच्चय के निर्माण में कौन सहायक है? नंबर ए अंड, नंबर बी अंड व सहायक कोशिकाएं यानी एग एंड एसेसरी सेल्स, और या सिनर्जिड सेल्स वो बोल सकते हो उसको, सिनर्जिड सेल्स, अंड एवं प्रतिमिक कोशिका यानी antipodal cells and egg, and सहायक कोशिकाएं यानी synergid cells and antipodal cells. चार ऑप्शन है। अंड समुच्चय के निर्माण में कौन सहायक है? अंड समुच्चय के निर्माण में कौन सहायक है? सीधी सी बात है कि एग अपरेटस कैसे बनता है। आप जानते हैं कि जो फीमेल एम्ब्रियो सैक होता है उसको आपने बनाया होता है, डायग्राम इस तरीके से बनता है। तो एक तो होता है आपका, अ, एंटीपोडल सेल्स पाई जाती है एक तरफ, चलाजा की तरफ एंटीपोडल सेल्स यानी प्रतिमुख कोशिकाएं पाई जाती हैं, ठीक है, एक साइड में। और एक साइड में क्या होता है, एक एग होता है और दोनों साइड में क्या होती हैं, सहायक कोशिकाएं पाई जाती हैं। ये एग हो गया, अंड हो गया कह सकते हैं, और दो, दोनों लेटरल साइड में क्या पाई जाती हैं, सिनर्जिड सेल्स, सिनर्जिड सेल्स भी पाई जाती हैं, याद रखिए सिनर्जिड सेल्स भी सहायक कोशिकाएं पाई जाती हैं। और याद रखिए egg and synergid, synergid cells ही दोनों मिलकर क्या करती हैं, एग एपरेटस कहलाती हैं, एग एपरेटस, एग एपरेटस कहलाती हैं, याद रखिए। तो कहने का अर्थ है कि अंड उपकरण कैसे बनता है या अंड समुच्चय कैसे बनता है, सहायक कोशिकाएं एवं, सहायक कोशिकाएं एवं हाँ अंड के द्वारा, यानी नंबर बी जो राइट ऑप्शन है वो नंबर बी है।
ठीक है, हाँ क्लियर है सबको। तो यानी अंड और सहायक कोशिकाएं मिलकर ही क्या करती हैं, अंड समुच्चय का फॉर्मेशन करती हैं। तो ये पूरा अंड समुच्चय कहलाता है, अंड समुच्चय, जिसमें क्या क्या होता है बेटा, सहायक कोशिकाएं पाई जाती हैं और अंड पाया जाता है। यानी राइट ऑप्शन इज बी। अगला प्रश्न, अगला अगला जो प्रश्न है, करा बीजांड का वह स्थान जहां बीजांड वृंत जुड़ा होता है उसे कहते हैं। बीजांड माने ओव्यूल, बीजांड माने ओव्यूल, इसको इंग्लिश में ओव्यूल कहेंगे, ठीक है। हाँ, करा बीजांड का वह स्थान जहां बीजांड वृंत यानी फ्यूनिकल, फ्यूनिकल बोलते हैं बीजांड वृंत को, यानी stalk of ovule called as funicle, यानी जो बीजांड का यानी ओव्यूल का जो डंठल है उसको फ्यूनिकल कहते हैं। तो फ्यूनिकल जहां से जुड़ता है ना ओव्यूल से, उस भाग को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो आपको पता है, आपने सुना होगा एक नाम जिसका नाम है नाभिका यानी हाइलस। क्या बोलते हैं? हाइलस। तो यानी हाइलस जो होता है, यानी भाई देखिए ये ये आपका ओव्यूल है, मैं बनाए देता हूं, कोशिश करूंगा अच्छा बन जाए। आप जानते हैं कि जो नाभिका होता है, यानी ये जो होता है, ये ये तो फ्यूनिकल हो गया, डंठल हो गया, ये पूरा ओव्यूल है, ये पूरा ओव्यूल है बेटा, ठीक है, ये पूरा ओव्यूल है, याद रखिए, ये पूरा ओव्यूल है, ये फ्यूनिकल है, ये डंडा जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है ना बच्चों, ये फ्यूनिकल है, ये इसको आप बीजांड वृंत कहेंगे, यानी डंठल, यानी बीजांड का डंठल ही बीजांड वृंत कहलाता है, फ्यूनिकल कहलाता है, याद रखिए, ठीक है। तो नाभिका यानी हाइलस इसको बोलेंगे, क्या बोलेंगे? हाइलस। नाभिका जो होता है, कौन सा हिस्सा बेटा? नाभिका। तो यानी फ्यूनिकल जहां से जुड़ता है बीजांड से उसको हाइलस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हाइलस बोलते हैं, यानी नाभिका बोलते हैं। तो यानी नाभिका is a right option in this question, तो यानी B is a right option, ठीक है, राइट, समझ में आई बात? हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, निभाग पाया जाता है, निभाग पाया जाता है कहां पाया जाता है? परागकण में पाया जाता है, बीजांड में पाया जाता है, भ्रूणपोष में पाया जाता है, या ये सभी राइट ऑप्शन है। बताइए कौन सा ऑप्शन यहां पर सही है। प्रश्न नंबर 11 जो है आपका, निभाग पाया जाता है, निभाग पाया जाता है, बताइए फटाफट। प्रश्न नंबर 11 का उत्तर दीजिए सभी लोग। प्रश्न नंबर 11, निभाग पाया जाता है, ये क्वेश्चन आया भी है इसलिए मैंने इसको यहां पर लिखा भी है, ठीक है। निभाग पाया जाता है, कहां पाया जाता है? प्रश्न के उत्तर दीजिए फटाफट। आंसर ए अनुज कुमार बोल रहे हैं, आंसर ए परागकण में। परागकण में तो नहीं होगा बेटा।
चार ऑप्शन है आपके पास, परागकण में, नंबर बी बीजांड में, नंबर सी भ्रूणपोष में, और ये सभी। परागकण को पॉलन ग्रेन बोलते हैं, बीजांड को ओव्यूल बोलते हैं, भ्रूणपोष को एंडोस्पर्म बोलते हैं, और ये सभी को ऑल बोलते हैं, ठीक है। तो सभी लोग बता रहे हैं बी में, सभी बच्चे ज्यादातर बी का चयन कर रहे हैं। रामू सिंह कुशवाहा बी बता रहे हैं, सत्यपाल कश्यप बी बता रहे हैं, अभिषेक बी बता रहे हैं, रामू सिंह कुशवाहा बी बता रहे हैं, फिजाली बी बता रही हैं, कायरा सी बता रही हैं, सौरभेंद्र शुक्ला बी बता रहे हैं, कायरा सी। भ्रूणपोष में, भ्रूणपोष में नहीं होता है बेटा, याद रखिए। निभाग पाया जाता है बीजांड में, किसमें पाया जाता है? बीजांड में पाया जाता है, याद रखिए, ठीक है। हम्म, निभाग जो होता है कहां पर पाया जाता है? कहां पर पाया जाता है? बीजांड में, ठीक है। The body of ovule called as nucellus, that mean निभाग इसको आप कह सकते हैं। बॉडी ऑफ ओव्यूल ये बीजांड का शरीर होता है जिसको आप निभाग के नाम से जानते हैं, याद रखिए। निभाग जो होता है वो बीजांड का शरीर होता है, that mean body of ovule called as, body of ovule is called as nucellus. Nucellus that mean निभाग जिसको बोलेंगे, ठीक है। तो right option is B, B is a right option, याद रखिए। तो बीजांड में निभाग पाया जाता है, क्लियर तरीके से समझ जाएं, ठीक है। तो the body of ovule called as nucellus, that mean निभाग, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं इसी तरीके से, नंबर बारह प्रश्न करा है, निम्न में से कौन सी कोशिकाएं सभी प्रकार के भ्रूणपोष में पाई जाती हैं? नंबर ए सह कोशिका, नंबर बी अंड कोशिका, नंबर सी प्राथमिक कोशिका, नंबर डी ये सभी। सह कोशिका को आप सिनर्जिड सेल कह सकते हैं, सिनर्जिड सेल। अंड कोशिका को एग सेल कह सकते हो, प्राथमिक कोशिका को एंटीपोडल सेल कह सकते हो, एंटीपोडल सेल, और ये सभी यानी ऑल, ऑल ऑफ these. बताइए फटाफट आंसर दीजिए, thank you. निम्न में से कौन सी कोशिकाएं सभी प्रकार के भ्रूणपोष यानी भ्रूणकोश, सॉरी एम्ब्रियो सैक बोल रहा है, एम्ब्रियो सैक, नो की ना कि एंडोस्पर्म, ठीक है, यहां पर एम्ब्रियो सैक है बेटा, ठीक है। तो करा निम्न में से कौन सी, कौन सी कोशिकाएं सभी प्रकार के भ्रूणकोश में पाई जाती हैं? सभी प्रकार की कोशिकाएं पाई जाएंगी, यानी जो फीमेल गैमेटोफाइट होता है, मादा युग्मकोद्भिद जिसको आप पढ़ते हैं, ठीक है, तो उस मादा युग्मकोद्भिद में हर प्रकार की कोशिकाएं पाई जाएंगी, सह कोशिका, अंड कोशिका, प्राथमिक कोशिका, ये सभी। नंबर बारहवां प्रश्न है आपका, याद रखिए।
नंबर बारहवां प्रश्न है, तो याद रखिए इसमें से जो सबसे कॉमन जो सेल होती है वो हर एक भ्रूण कोश में अर्थात एक हर एक फीमेल गैमेटोफाइट में पाया जाएगा। नो बेटा नो, सभी में नहीं होता है, अलग अलग टाइप का भ्रूण कोश भी होता है। भ्रूण कोश अलग अलग प्रकार का होता है, याद रखिए, सभी में सेम नहीं होता है। किसी में एंटीपोडल सेल नहीं है तो किसी में सिनर्जिड सेल नहीं है, याद रखिए। लेकिन एक सेल ऐसी होती है जो कि सभी में पाई जाती है, कौन सी? अंड कोशिका, that mean egg cell. Egg cell एक ऐसी एग सेल, सीधी सी बात है, फीमेल गैमेट की तरह कार्य करता है, मादा युग्मक की तरह कार्य करता है। तो यहाँ पर अंड कोशिका जो है सभी प्रकार के भ्रूण कोश में पाया जाता है। ठीक है, क्लियर है सबको? तो भ्रूण कोश में सभी प्रकार के जो सेल्स होती हैं, मतलब अलग-अलग टाइप के जो भ्रूण कोश होते हैं उसमें एग सेल कॉमन है कह सकते हैं, ये सभी में पाया जाएगा। Right option is, right option is B. ठीक है, तो B is a right option, अंड कोशिका। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। Ramu Singh Kushwaha D is the correct answer. बेटा आपकी बात ठीक है, लेकिन आपने पॉलीगोनम टाइप का बताया। देखिए पॉलीगोनम प्रकार का जो भ्रूण कोश, देखिए अलग-अलग टाइप का होता है, ओइनोथीरा होता है, पॉलीगोनम होता है, मतलब अलग-अलग टाइप के भ्रूण कोश यानी एम्ब्रियो सैक भी होते हैं, फीमेल गैमेटोफाइट भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं, याद रखिए। तो आपने पॉलीगोनम कॉमनली पढ़ा है तो आपने बता दिया कि सर यहां पर डी होगा, यानी इसमें सहकोशिका भी पाई जाएगी, अंडकोशिका पाई जाएगी, एंटीपोडल सेल्स भी पाई जाएगी। आपकी बात ठीक है, आप अपनी जगह पर ठीक है। अगर मैं यहां पर लिखता कि पॉलीगोनम टाइप के भ्रूण कोश में कोशिकाएं पाई जाती हैं, तो आप बताते कि हाँ ये सभी पाई जाती हैं, तब ये आपका प्रश्न बिल्कुल, ये उत्तर जो आपने दिया है डी, ये बिल्कुल सटीक और सही होता कह सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर राइट ऑप्शन होगा बेटा कौन सा, अंड कोशिका, क्योंकि यहां पर पूछा कि निम्न में से कौन सी कोशिका है सभी प्रकार के, आल यानी, यानी आल टाइप के भ्रूण कोश की बात कर रहा है, ना कि एक प्रकार का भ्रूण कोश की किसी की बात कर रहा है, याद रखिए। ठीक है, हाँ, तो अगला, अगला प्रश्न देखते हैं इसी तरीके से, बहुत ही एग्जाम की दृष्टि से important ये प्रश्न रहते हैं आपके। देखिए बेटा आप जो बता रहे थे रामू सिंह कुशवाहा, बेटा आप बता रहे थे कि डी ऑप्शन सही होगा, तो जो डी ऑप्शन सही रहता है ना, वो पॉलीगोनम टाइप का जो आप, अ, पढ़ते हैं ना, पॉलीगोनम टाइप का जो एम्ब्रियो सैक है, पॉलीगोनम एम्ब्रियो सैक यानी पॉलीगोनम प्रकार का भ्रूण कोश जो होता है, उसके लिए ये कंडीशन डी वाला राइट, डी वाला जो ऑप्शन आपने दिया था वो बिल्कुल सटीक और सही था कह सकते हैं। लेकिन वहां पर पूछा था कि सभी प्रकार के भ्रूण कोश, ना कि पॉलीगोनम, पर्टिकुलर पॉलीगोनम तो पूछा नहीं वहां पर, तो सीधी सी बात है कि वहां पर वो ऑप्शन वहां पर, अ, आपका गलत हो गया। ठीक है, तो यहां पर वहां पर बी ऑप्शन सही होगा। तो यहां पर प्रश्न देखिए, ये बहुत बार पूछा गया है और ये कंफ्यूजन भी क्रिएट कर देता है। कह रहा पॉलीगोनम प्रकार का भ्रूणपोष है या एक प्रारूपी आवृत बीजी भ्रूण भ्रूण कोश परिपक्व होने पर होता है। भ्रूण कोश का मतलब समझ जाइए कि एम्ब्रियो सैक। ऐसा होता है, कंफ्यूजन रहता है कभी-कभी, कि कभी-कभी कंफ्यूजन ऐसा रहता है बेटा कि भ्रूण कोश और भ्रूण पोष में हम लोग अंतर नहीं जान पाते। याद रखिए, भ्रूण कोश जो होता है वो फीमेल गैमेटोफाइट को कहते हैं और भ्रूण कोश के द्वारा ही भ्रूण पोष का निर्माण होता है, याद रखिए। तो भ्रूण पोष एंडोस्पर्म है, एक टिश्यू है, वो अलग होता है, एम्ब्रियो सैक अलग होता है, याद रखिए, ठीक है। तो भ्रूण कोश की बात किया है, अर्थात मादा युग्मकोद्भिद, मादा युग्मकोद्भिद, इसको पढ़ेंगे मादा युग्मकोद्भिद, याद रखिए, ठीक है। तो मादा युग्मकोद्भिद कहेंगे इसको। तो कह रहा है पॉलीगोनम प्रकार का भ्रूण, भ्रूण कोश है। इसमें लिखा है नंबर ए आठ कोशिकीय सात केंद्रकीय, नंबर बी ऑप्शन है सात कोशिकीय आठ केंद्रकीय, नंबर सी ऑप्शन है आठ कोशिकीय आठ केंद्रकीय, नंबर डी ऑप्शन है सात कोशिकीय सात केंद्रकीय, यानी eight celled and seven nucleated पहला ऑप्शन है। Number B option is seven celled and eight nucleated structure, number C is eight celled and eight nucleated, and number D seven celled and seven nucleated. तो यहां पर कौन सा ऑप्शन सही है? मोनिका बता रही सी, मोनिका सी बता रही हैं। एट सेल्ड एंड एट न्यूक्लिएटेड तो नहीं होगा बेटा। पॉलीगोनम पूछा है बेटा, पॉलीगोनम, पॉलीगोनम आपको जो मैंने पढ़ाया था, आपको जो मैंने पढ़ाया था उसमें देखिए, ये देखिए हम यहां पर भ्रूण कोश का एक डायग्राम यहां पर पॉलीगोनम प्रकार का बना देते हैं, ठीक है, जिससे कि आपको और थोड़ा सा समझ में आ जाए, ठीक है। देखिए अपने मन में बिल्कुल भी डाउट नहीं रखना है, यहां पर सारे के सारे डाउट क्लियर करेंगे। भाई लाइव आने का पर्पस क्या है? लाइव आने का पर्पस है कि आप हमसे कम्युनिकेट करें और आप अच्छी तरीके से अपनी स्टडी को क्लियर करें, ठीक है। हाँ, तो यहां पर देखिए मैं एक डायग्राम बनाए देता हूं, थोड़ा सा अच्छा बनाए देता हूं जिससे कि आप अच्छा लगे आप लोगों को भी कि हाँ थोड़ा अच्छा है। देखिए ये मैं एम्ब्रियो सैक बना रहा हूं। आप जानते हैं कि चलाजा की तरफ तीन इस तरीके से स्ट्रक्चर होते हैं जिसको आप एंटीपोडल सेल यानी प्रतिमुख कोशिकाएं कहते हैं। एंटी, आ, एक मिनट काट देता हूं उसको, एंटीपोडल सेल यानी प्रतिमुख कोशिकाएं। सब लोग समझते रहे ना बेटा, नहीं समझोगे नहीं समझ में आएगी बात। एंटीपोडल सेल जो लोग जान गए हैं तो वो अच्छी बात है, जो लोग नहीं जाने हैं तो वो लोग समझें। एंटीपोडल सेल्स तीन होती हैं, ठीक। बीच में क्या होता है, दो न्यूक्लियस होते हैं जो कि सेकेंडरी न्यूक्लियस बना लेते हैं, सेकेंडरी न्यूक्लियस बना लेते हैं जो कि डिप्लॉइड होता है, याद रखिए, यानी दो न्यूक्लियस इसमें पाए जाएंगे, ठीक। और आप जानते हैं कि माइक्रोपाइलर रीजन की तरफ, माइक्रोपाइल की तरफ तीन कोशिकाएं होती हैं, यानी दो होती हैं सहायक कोशिकाएं जिसको आप सिनर्जिड सेल बोलते हैं, सिनर्जिड सेल यानी सहायक कोशिकाएं कहेंगे, और एक होती एग सेल, और यही दोनों मिलकर क्या बनाती हैं, एग एपरेटस बनाती हैं, एग एपरेटस आपने पढ़ा है ना सब लोगों ने, तो वही बात बता रहा हूं, ठीक है। तो आप गिनिए सब लोग कितने कि, कितनी कोशिकाएं हैं और कितने केंद्रक हैं। कोशिकाएं गिनिए पहले, एक दो तीन चार पांच छह सात, यानी कितनी कोशिकाएं हैं बेटा इसमें? सात कोशिकाएं, यानी सेवन सेल्ड, यानी सात कोशिकाओं वाला स्ट्रक्चर जो हमने अभी ड्रा किया है। अच्छा, न्यूक्लियस गिनिए कितने हैं, न्यूक्लियस कितने, कितने गिनिए, ठीक है, कितने न्यूक्लियस हैं, न्यूक्लियस गिनना शुरू करें। न्यूक्लियस देखिए कितने हैं, न्यूक्लियस देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, कितने न्यूक्लियस हो गए बेटा? आठ न्यूक्लियस हो गए। यानी ये जो स्ट्रक्चर है ये कैसा है आपका? सात कोशिकाओं वाला है, और कितनी न्यूक्लियस इसमें निकले हैं? आठ न्यूक्लियस निकले हैं, एट न्यूक्लियस। यानी ये जो स्ट्रक्चर होगा पॉलीगोनम प्रकार का जो भ्रूण कोश है, हमने क्या बनाया यहां पर? एम्ब्रियो सैक बनाया है। क्या बनाया? एम्ब्रियो सैक बनाया, अर्थात भ्रूण कोश का यहां पर हमने डायग्राम ड्रा किया है। तो याद रखिए इसमें कितनी कोशिकाएं दिखी आपको? सात कोशिकाएं दिखी और आठ न्यूक्लियस दिखे। तो यहां पर कहां पर ऑप्शन सही है? देखिए यहां पर ऑप्शन ये वाला सही है, बी वाला। कौन सा? करस नंबर बी, सात कोशिकीय तथा आठ केंद्रकीय, that mean seven celled and eight nucleated structure, यानी right option is B, B is a right option, याद रखिए बच्चा, ठीक है। तो यानी एक पॉलीगोनम प्रकार के भ्रूण कोश में सात कोशिकाएं व आठ न्यूक्लियस वाला स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो आप इसी तरीके से इसको आप डिफाइन करेंगे, याद रखिए, ठीक है। और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, जो लोग नए देख रहे हैं, जिससे कि आपको डेली की डेली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपको क्लासेस इसी तरीके से रेगुलर वे में मिलते रहे। और चैनल को शेयर भी करते रहिए सब लोग, ठीक है। और जो लोग आए हैं लाइक जरूर करके जाइए सेशन को, ठीक है। अच्छा, अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। ये तो समझ में आ गई सबको। तो यहां पर right option is seven celled eight nucleus structure, ठीक है। तो सेकेंडरी न्यूक्लियस जो है एक सेल है, इसमें दो न्यूक्लियस पाया जाता है, याद रखिए, ठीक है। इसी के कारण थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है। प्रतिमुख कोशिकाएं वे होती हैं जो उपस्थित होती हैं। कहां पर होती हैं प्रतिमुख कोशिकाएं? प्रतिमुख कोशिकाएं कहां पर स्थित होती हैं? सीधी सी बात है, निभागीय छोर पर पाई जाएंगी। कहां पर पाई जाएंगी? निभागीय छोर पर, चलाजा के, चलाजा रीजन पे। आप जानते ही, देखिए ये प्रश्न मैं डायग्राम थोड़ा सा यूज कर लेता हूं उस वाले प्रश्न के लिए। ये तो हो गया माइक्रोपाइलर रीजन, माइक्रोपाइलर रीजन, ठीक है, माइक्रोपाइलर रीजन हो गया, ये हो गया आपका चैलाजल रीजन। याद रखिए चलाजा की तरफ पाई जाने वाली कोशिकाएं जो होती हैं, चलाजा की तरफ जो कोशिकाएं पाई जाती हैं उनको बोलते हैं एंटीपोडल सेल या प्रतिमुख कोशिकाएं, प्रतिमुख कोशिकाएं, याद रखिए प्रतिमुख कोशिकाएं एंटीपोडल सेल। और माइक्रोपाइल की तरफ क्या पाया जाता है? अंड समुच्चय या अंड उपकरण पाया जाता है। क्या पाया जाता है? अंड समुच्चय या अंड उपकरण पाया जाता है, याद रखिए, जिसमें कि अंड होता है और सहायक कोशिकाएं पाई जाती हैं जो कि माइक्रोपाइलर रीजन की तरफ पाई जाती हैं। तो राइट ऑप्शन इज निभागीय छोर पर, ये राइट ऑप्शन है होगा, ठीक है। तो यानी निभागीय छोर पर क्या होती हैं? प्रतिमुख कोशिकाएं पाई जाती हैं जो कि उपस्थित होती हैं, याद रखिए, ठीक है। तो राइट ऑप्शन इज ए, तो A is a right option in this question. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। हाँ, चलाजा की ओर, यहां पे लिख दें चलाजा के छोर पर, चलाजा, ठीक है, चलाजा के छोर पर पाए जाएंगे, ठीक है। अगला देख लेते हैं। देखिए ऐसा होता है कि हिंदी और इंग्लिश थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अभी जैसे एक बात आई थी, आ, जो स्ट्रक्चर था, कहीं पर एक बात थी तो उसमें एक्सप्लेनेशन की बात थी ना। हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं, नंबर प्रश्न नंबर पंद्रह करा एक ही पादप के एक पुष्प के परागकणों का, परागकणों का मतलब पॉलन ग्रेन का दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्रों यानी स्टिग्मा, दूसरे पुष्प के स्टिग्मा तक का स्थानांतरण कहलाता है। फटाफट आंसर दें। एक ही पादप के, एक ही प्लांट है, एक पुष्प के परागकणों का दूसरे, यानी एक प्लांट में, एक प्लांट में फ्लावर है और उसी का कोई दूसरा फ्लावर है, उसी प्लांट का कह सकते हैं, ठीक है, उसकी बात कर रहा है। तो यानी ये फ्लावर लगा हुआ है, एक यहां पर फ्लावर लगा है, एक यहां पर लगा हुआ है, एक ही प्लांट है ये, तो या इसके पॉलन ग्रेन यहां तक पहुंचेंगे तो इसको क्या कहेंगे, ये पूछ रहा है यहां पर। इसको बोलेंगे, क्योंकि एक ही प्लांट के फ्लावर, एक ही प्लांट के किसी फ्लावर का पॉलन ग्रेन का ट्रांसफर उसी प्लांट के किसी दूसरे फ्लावर के ऊपर ट्रांसफर हो रहा है, परागकण मतलब वर्तिकाग्र ऊपर ट्रांसफर हो रहा है, तो इसको क्या कहेंगे? तो यहां पर याद रखिए जब ऐसी कंडीशन आती है तो इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं सजात पुष्पी परागण। क्या बोलेंगे? सजात पुष्पी परागण। सजात पुष्पी परागण एक ऐसा परागण होता है जिसमें कि एक ही प्लांट के फ्लावर जो होता है उसी प्लांट के किसी दूसरे फ्लावर के ऊपर अपने परागकणों को ट्रांसफर करता है, यानी अर्थात वर्तिकाग्रों पर ट्रांसफर करता है। तो इस तरीके का जो क्वेश्चन है बहुत ही important होता है। सजात पुष्पी यहां पर राइट ऑप्शन होगा, याद रखिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं।
एक उन्मील परागणी पुष्प चैस्मोगैमस फ्लावर में ऑटोगैमी संपन्न हो सकती है यदि परागकण वर्तिकाग्र के सुग्राही होने से पहले परिपक्व हो जाते हैं। नंबर बी है वर्तिकाग्र परागकणों के परिपक्व होने से पहले ग्राही हो जाता है। या अगला प्रश्न, अगला जो आंसर है मतलब नंबर सी ऑप्शन है, परागकण एवं वर्तिकाग्र एक ही समय पर परिपक्व होते हैं। नंबर डी परागकोश व वर्तिकाग्र दोनों की लंबाई बराबर है। तो बताइए फटाफट, सोलह चैस्मोगैमस फ्लावर में ऑटोगैमी संपन्न हो सकती है। चैस्मोगैमस ऐसे फ्लावर होता है कि इसमें एंड्रोशियम और गाइनोशियम एक साथ कभी डेवलप नहीं होते हैं, या तो पहले एंड्रोशियम बन जाएगा अर्थात पुमंग बन जाएगा, या फिर उसमें गाइनोशियम बन जाएगा। तो सीधी सी बात है कि ऐसा पॉसिबल जब ही है, ऑटोगैमी तभी संपन्न हो सकती है जब परागकण और वर्तिकाग्र एक ही समय में जब संपन्न होंगे, एक ही समय में उत्पन्न होंगे, तभी उनमें क्या होता है, जो है परागकण की प्रक्रिया जो होती है, स्वपरागण की प्रक्रिया जो होती है वो संपन्न हो सकती है। तो सीधी सी बात है कि ऑटोगैमी कब संपन्न हो सकती है, इसमें ऑटोगैमी मतलब स्वपरागण की प्रक्रिया कह सकते हैं। तो स्वपरागण जो चैस्मोगैमस फ्लावर होते हैं इसमें क्या होता है ना पता, इसमें गाइनोशियम और एंड्रोशियम अलग अलग टाइम पर जो है बनते हैं, या तो या तो उस फ्लावर के अंदर गाइनोशियम पहले बन गया या फिर उसमें एंड्रोशियम पहले बन गया, ऐसा हो रहता है, आगे पीछे रहती कंडीशन। अब सीधी बात है आगे पीछे रहेगी तो सीधी सी बात है इसमें क्रॉस सॉरी पॉलिनेशन की प्रक्रिया नहीं होगी, परागण की प्रक्रिया नहीं होगी, यानी परागकण जो होंगे वो वर्तिकाग्र तक नहीं पहुंच पाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि या तो स्टेमन पहले बन जाएगा, ठीक है, या फिर उसमें कार्पेल बन जाएगा फ्लावर के अंदर। तो ऐसा पॉसिबल जब ही है कि जब परागकण और वर्तिकाग्र यानी पॉलन ग्रेन और स्टिग्मा एक समय पर ही मैच्योर होंगे तभी ये पॉसिबिलिटीज होती हैं, इसलिए यहां पर राइट ऑप्शन होगा बेटा नंबर सी। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं, बहुत ही अच्छा जबरदस्त प्रश्न है। साल्विया में परागण होता है। साल्विया एक पौधा है, याद रखिए, साल्विया एक पौधा है, और साल्विया में किसके द्वारा परागण होता है यानी पॉलिनेशन होता है, पॉलिनेशन बोलते हैं। किसके द्वारा परागण की प्रक्रिया होती है, पॉलिनेशन जानते हैं सब लोग, हाँ। Transfer of male gamete that mean pollen grain anther to stigma is called as pollination, यानी पराग कणों का, पराग कणों का पराग कोश से, पराग कणों का पराग कोश से वर्तिकाग्र तक पहुंचना। वर्तिकाग्र क्या है, मादा भाग है ना, गाइनोशियम का पार्ट है। वर्तिकाग्र तक पहुंचना ही क्या कहलाता है, परागण कहलाता है। और परागण दो प्रक्रिया, दो, दो तरीके से होता है, स्वपरागण और परपरागण, यानी self pollination and cross pollination. तो सीधी सी बात है कि यहाँ ये जो साल्विया में जो परागण होता है वो क्रॉस पॉलिनेशन होता है, और यहाँ पर जो पॉलिनेशन होता है वो कीटों के द्वारा होता है। ठीक है, तो सत्रह नंबर का जो आंसर है वो कीटों द्वारा होगा। हाँ, अभिषेक दीक्षित, जितिन पांडे, कायरा, मोनिका, रामू कुशवाहा, रंजीत, जितिन पांडे, हाँ, अनुज कुमार, कीटों के द्वारा, इंसेक्ट के द्वारा, जो कीट होते हैं उसमें, उसके द्वारा साल्विया के अंदर जो है परागण की प्रक्रिया होती है। ठीक है, याद रखिए, यानी एक फ्लावर से परागकणों को दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा पर पहुंचाने के लिए कीटों, कीट जो होते हैं यहां पर परागण की प्रक्रिया में भाग लेते हैं, याद रखिए। ठीक है, तो सी इज राइट ऑप्शन। अगला प्रश्न है, जल परागित पादप का नाम है। जल परागित पादप का नाम है, जल परागित पादप का नाम है हाइड्रिला, मटर, नींबू, इनमें से कोई नहीं। नंबर ए ऑप्शन है हाइड्रिला, नंबर बी मटर, नंबर सी नींबू, इनमें से कोई नहीं, नंबर डी। आप जानते हैं कि हाइड्रिला ही जो होता है वो जलीय पौधा है, तो सीधी बात जल परागित पादप का नाम क्या है, हाइड्रिला ही होगा। अब नींबू तो पानी में नहीं उगता है, सीधी बात है, कहाँ पर उगता है, थल पर उगता है। मटर भी उग-, थल पर उगती है, और इनमें से कोई तो ये तो बनता ही नहीं कि किसी प्रकार से ये आंसर होगा आपका नंबर डी कह सकते हैं। तो सीधी सी बात है कि यहाँ पर, यहाँ पर हाइड्रिला जो होता है ये जलीय पौधा है, याद रखिए, तो इसमें जल परागण पाया जाता है, याद रखिए। भाई हाइड्रिला कहाँ पाया जाता है, पानी में पाया जाता है, तो जल परागण किसमें होगा, हाइड्रिला के अंदर होगा, तो राइट ऑप्शन इज हाइड्रिला। ठीक है, नंबर ए। अगला प्रश्न देख लेते हैं बेटा। हम्म, सौरभेंदु शुक्ला ए हुआ, Monika A, Satyapal Kashyap A, good, बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए बेटा यहां पर अगला प्रश्न है, करा एक लिंगाश्री पौधे में, पौधे के लिए एक लिंगाश्री मतलब मोनोसेक्सुअल कह सकते हैं, या तो उसमें गाइनोशियम होगा या तो उसमें एंड्रोशियम होगा कह सकते हैं, यानी जायांग होगा या तो उस पुष्प के अंदर, या फिर उसके अंदर क्या होगा, पुमंग होगा कह सकते हैं। तो एक लिंगाश्री पौधे के लिए कृत्रिम संकरण यानी क्रॉस पॉलिनेशन की योजना बनाने में निम्न में से कौन सा पद किसी महत्व का नहीं है? कौन सा पद ऐसा है जो कि क्रॉस पॉलिनेशन में हेल्प नहीं करता है, यानी वो उसका कोई भी ऑप्शन नहीं है कह सकते हैं। फटाफट बताइए, कृत्रिम संकरण की योजना बनाने में से कौन सा पद किसी महत्व का नहीं है? मादा की, मादा पुष्प की बैगिंग, वर्तिका पर परागकणों का छिड़काव, नंबर सी विपुष्पन, नंबर डी परागकण एकत्रीकरण। आप लोग नंबर भी लिख दिया करो कि 19 का ए या 19 का बी, 19 का सी, 19 का डी, इस तरीके से, तो हमें समझ में आ जाएगा कि हाँ आप इस प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं, ये वाला प्रश्न है और इसका आप उत्तर दे रहे हैं। तो किस प्रश्न का आप उत्तर दे रहे हैं, तो ये डिफाइन करता है कि आप किस प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं। तो आप अपने प्रश्नों का उत्तर देने के लिए आप क्या करेंगे, कि आप इस तरीके से लिख दिया करें कि 19 का ए है या 19 का बी है या 19 का सी है या 19 का डी है, ठीक है, इस तरीके से। तो प्रश्नों का, प्रश्नों को समझना चाहिए। करा एक लिंगाश्री पौधे के लिए कृत्रिम संकरण की योजना बनाने में निम्न में से कौन सा पद किसी महत्व का नहीं है? कौन सा नहीं है? ईमैस्कुलेशन। ईमैस्कुलेशन नहीं है ना बेटा, तो emasculation is the removal of stamen, the removal of stamen called as emasculation, ठीक है। यानी ईमैस्कुलेशन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें, अ, स्टेमेन्स को काटा जाता है। तो स्टेमेन्स, अ, ये जो प्रोसेस है कृत्रिम संकरण योजना बनाने में ज्यादा पॉसिबल नहीं है कह सकते हैं। तो इस पद का कोई भी महत्व नहीं होता है भाई। विपुष्पन के अलावा आप सीधी सी बात है कि, अ, मादा पुष्प में बैगिंग कर सकते हो, ठीक है, जैसे कि अन्य कोई, अ, प्रोसेस ना हो सके उसमें, या आप वर्तिका, वर्तिका के पर दूसरा कोई परागकण अगर मान लीजिए है तो उसका छिड़काव कर सकते हो, या परागकण को एकत्रित कर सकते हो खुद कह सकते हैं। तो इसका कोई ज्यादा महत्व नहीं है, याद रखिए। हालाँकि मेंडल साहब ने इसका इस्तेमाल किया था, याद रखिए, ठीक है। हाँ, तो राइट ऑप्शन इज सी, तो C is a right option, विपुष्पन यानी emasculation, emasculation is right option, that mean 19 का सी, ठीक है, 19 का सी, ठीक है, 19 का सी। क्लियर है सबको? ओके। देखो मादा की पुष्प की बैगिंग तो होगी होगी, ठीक है, संकरण में कह सकते हैं। वर्तिका पर परागकणों का छिड़काव करेंगे तभी परागण की क्रिया होगी, परागकणों को एकत्रित करोगे तभी परागण की प्रक्रिया होगी। तो विपुष्पन तो कोई पॉसिबिलिटीज ज्यादा नहीं है। विपुष्पन का मतलब क्या है? रिमूवल ऑफ स्टेमन, कट करना। जरूरी थोड़ी कट करो यार, ब्रश की सहायता से ले लो, छिड़क छिड़क दो किसी फीमेल फीमेल फ्लावर पर कह सकते हैं। तो 19 का सी विपुष्पन कह सकते हैं। सौरभेंदु शुक्ला, गुड। अनुज बोल रहे हैं 19 का है, 19 का ये नहीं होगा बेटा। बैगिंग एक प्रोसेस है, बैगिंग एक प्रोसेस है जिसमें कि किसी भी फीमेल फ्लावर को क्रॉसिंग कराने के बाद, उसमें क्रॉस कराने के बाद उसको ढक दिया जाता है, जिससे कि अन्य कोई पालन उसमें ना जा पाए, कह सकते हैं। तो ये तो पॉसिबल है, ये तो जरूरी है कृत्रिम संकरण में कह सकते हैं, ठीक है। हम्म, आप मेंडल के नियमों के अनुसार मत चलिए, मेंडल वाला जब पढ़ेंगे तब बात होगी, ठीक है। अगला प्रश्न है, <clears throat> भ्रूण कोश के विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? आर्किस्पोरियम, गुरु बीजाणु, गुरु बीजाणु मातृ कोशिका, नंबर ए। नंबर बी है ऑक्सीस्पोरियम, गुरु बीजाणु मातृ कोशिका, गुरु बीजाणु भ्रूण कोश। नंबर सी ऑप्शन है आर्किस्पोरियम, गुरु बीजाणु, गुरु, गुरु बीजाणुद्भिद, नंबर, अ, और भ्रूण कोश। नंबर डी ऑप्शन है आर्किस्पोरियम, गुरु बीजाणु उद्भिद, भ्रूण कोश। आपके पास चार ऑप्शन है बेटा, तो इन चार ऑप्शन में से एक को चुनना है, तो आप अपना अपना कमेंट जरूर दें। फटाफट चैट सेक्शन ऑन है, कमेंट करना शुरू करें, तुक्का ना लगाएं, थोड़ा सा ध्यान में दें कि भ्रूण कोश, भ्रूण कोश के विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा, भ्रूण कोश की बात कर रहा है, embryo sac, embryo sac that mean female gametophyte, यानी मादा युग्मकोद्भिद की बात कर रहा है बेटा यहां पर। तो मादा, मादा युग्मकोद्भिद जो है उसके विकास के लिए कौन सा क्रम यहां पर सही है? फटाफट कमेंट करें, कमेंट करें। क्या आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया? क्या आपने पढ़ा सब कुछ है, सब कुछ पढ़ा, मैंने क्या कहा, आप इंटेलिजेंट है, लेकिन बस अपना कम्युनिकेशन स्किल चेक करना है कि आप जो पढ़ रहे हैं वो अच्छे से आप मेमोराइज कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। देखिए ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि चार ऑप्शन आपको ऑब्जेक्टिव में ऐसा होता है, बहुविकल्पीय प्रश्नों में चारों के चारों ऑप्शन सही लगते हैं, ऐसा होता है, तो कंफ्यूजन होता है। हाँ, हाँ, ट्वेंटी का ए बता रहे हैं हम्म, सत्यपाल कश्यप, रंजीत सिंह ट्वेंटी का बी बता रहे हैं, हम्म, ट्वेंटी का बी रंजीत सिंह बता रहे हैं। अच्छा, आ, कायरा ट्वेंटी का ए बता रही है, कायरा। बाकी लोग भी कमेंट करें भाई। भ्रूण कोश के विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? और यह प्रश्न 2014 और 2008 में पूछा गया, पूछा जा चुका है, बोर्ड में कह सकते हैं। मैंने यहां पर, अ, आकलन करने के लिए मैंने लिख भी दिया है यहां पर, ठीक है। हाँ, तो, अ, आप लोग, अ, चैट सेक्शन ऑन है, कमेंट करते रहिए। हम्म, चलिए, तो यहां पर याद रखिए कि जो आपका जब भ्रूण कोश का निर्माण होता है किसी फीमेल, अ, मतलब that mean carpel या ओवरीज जो आप पढ़ते हैं ना, सारी चीजें, ओव्यूल वगैरह जो पढ़ते हैं, ओव्यूल के अंदर भ्रूण कोश कैसे बनता है, तो भ्रूण जो ओव्यूल होता है, ओव्यूल में कोई भी एक सेल जो होता है वो आर्कीस्पोरियम सेल की तरह कार्य करने लगती है। भ्रूण कोश में कोई भी सेल जो होती है, यानी एम्ब्रियो सैक के अंदर एम्ब्रियो सैक के अंदर कोई भी सेल जो होती है वो आर्किस्पोरियम सेल या हाइपोडर्मल सेल की तरह कार्य करने लगती है, समझते रहिए। और यही आगे चलकर बनाती हैं कुछ विशेष प्रकार की कोशिकाएं जिसको बोलते हैं गुरु बीजाणु मातृ कोशिका, यानी mega spore mother cell, mega spore mother cell, ठीक है, मेगा स्पोर मदर सेल यानी गुरु बीजाणु मातृ कोशिका। और ये गुरु बीजाणु मातृ कोशिका जो होता है ये क्या होता है, इसमें होता है मियोसिस फिर। और याद रखिए ये गुरु आर्किस्पोरियम हो गया, मेगास्पोर मदर सेल हो गया, ये सारी की सारी द्विगुणित कोशिकाएं होती हैं। कैसी कोशिकाएं होती हैं? द्विगुणित कोशिकाएं होती हैं। अब सीधी सी बात है, मेगास्पोर मदर सेल में जब यानी गुरु बीजाणु मातृ कोशिका में विभाजन होगा यानी मियोसिस डिवीजन होगा, तो सीधी सी बात है चार के चार जो आपका ओव्यूल, सॉरी जो आपका ओव्यूल है, ओव्यूल में जो स्ट्रक्चर पाया जा रहा है उसमें चार इस तरीके के न्यूक्लियस बन जाएंगे, याद रखिए, ठीक है। चार के चार यहां पर क्या बन जाएंगे, न्यूक्लियस बन जाएंगे, याद रखिए, ठीक। अब सीधी सी बात है, इन्हीं को बोल देते हैं मेगा स्पोर। क्या बोल देते हैं? मेगा स्पोर आप इसको बोलते हैं, गुरु बीजाणु कह देते हैं। और यही गुरु बीजाणु आगे चलकर क्या बनाएगा, यही गुरु बीजाणु पूरा स्ट्रक्चर बनाएगा जिसको आप बोलेंगे एम्ब्रियो सैक बोलेंगे। क्या बोलेंगे? एम्ब्रियो सैक। ये सारी प्रक्रिया होती है ओव्यूल के अंदर, याद रखिए। किसके अंदर? ओव्यूल के अंदर होती है। तो ओव्यूल की कोई एक सेल आर्किस्पोरियम सेल की तरह कार्य करने लगती है और यही आर्किस्पोरियम सेल डिवीजन करके मेगा स्पोर मदर सेल बना देती है, यानी गुरु बीजाणु मदर कोशिका मातृ कोशिकाएं बना देती है जो कि डिप्लॉइड होती है। इसमें होता है मियोसिस जिससे बनते हैं मेगा स्पोर्स, और मेगा स्पोर्स आगे चलकर क्या बनाएगा, एम्ब्रियो सैक यानी भ्रूण कोश का निर्माण करेगा, याद रखिए। मेगा स्पोर ही क्या करता है, भ्रूण कोश का निर्माण करता है। तो यहां पर B is a right option, समझिए, B is a right option, यानी ओव्यूल के अंदर भैया प्रक्रिया हो रही है। मैंने अभी बता, आपको बताया कि एम्ब्रियो सैक के अंदर, भाई एम्ब्रियो सैक बनाना है ना हम लोगों को, क्योंकि क्वेश्चन है भ्रूण कोश, भ्रूण कोश के विकास के लिए। <clears throat> तब भ्रूण कोश के विकास करना है तो सीधी बात है ओव्यूल में ही होगा ना। तो ओव्यूल में कोई एक कोशिका आर्किस्पोरियम सेल की तरह कार्य करने लगेगी, वो आगे चल के विभाजित करके गुरु बीजाणु मातृ कोशिका बनाएगी यानी मेगास्पोर मदर सेल बनाएगी, और इसमें होगा मियोसिस डिवीजन जिससे कि चार न्यूक्लियस बनेंगे उस ओव्यूल के अंदर, और जिसमें से तीन जो होते हैं डिसअपियर हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं, और एक एक्टिव रहता है मेगास्पोर, और यही एक एक्टिव मेगास्पोर क्या करता है, एक भ्रूण कोश का निर्माण यानी एक मादा युग्मकोद्भिद यानी फीमेल गैमेटोफाइट का निर्माण कर देता है। तो यहां पर सीधी सी बात है कि यहाँ पे बी राइट ऑप्शन है, यानी आर्किस्पोरियम बना ओव्यूल से, आर्किस्पोरियम से गुरु बीजाणु मातृ कोशिका बना, और गुरु बीजाणु मातृ कोशिका से गुरु बीजाणु बने यानी मेगास्पोर्स बने, और फाइनली एम्ब्रियो से यानी भ्रूण कोश बन गया। तो यानी राइट ऑप्शन is B, याद रखिए, ठीक है। हाँ, क्लियर है सबको?
क्लियर है सबको? बहुत अच्छी बात है। तो यहां पर right option is number B. ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। <clears throat> द्विनिषेचन की क्रिया होती है, यानी दोहरा निषेचन होता है, किसमें होता है? नंबर ए ऑप्शन शैवाल में, नंबर बी ऑप्शन कवक में, नंबर सी ऑप्शन आवृतबीजी पादपों यानी एंजियोस्पर्म्स में, नंबर डी अनावृतबीजी पादपों यानी जिम्नोस्पर्म में। चार ऑप्शन है। ये 2022 में भी क्वेश्चन पूछा गया, याद रखिए, यानी जो 2022 में प्रश्न जो पेपर हुआ था उसमें भी ये प्रश्न आया था, कह सकते हैं। ठीक है, तो दोहरा निषेचन होता है। अब सीधी सी बात है, दोहरा निषेचन केवल किसमें पाया जाता है? एंजियोस्पर्म्स में। एंजियोस्पर्म्स बोले तो फ्लावरिंग प्लांट्स, अर्थात आवृत बीजी पादपों में ही केवल ये प्रक्रिया संपन्न होती है, याद रखिए। यानी दो बार निषेचन होता है, दो बार निषेचन की प्रक्रिया संभव होती है। ठीक है, यानी जो पॉलन ग्रेन होता है उसमें दो न्यूक्लियस होते हैं, दो मेल न्यूक्लियाई होते हैं, एक न्यूक्लियस सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ द्विगुणित द्वितीयक केंद्रक के साथ विभाजित होकर एंडोस्पर्म बनाता है और एक अंड कोशिका से मिलकर जो है भ्रूण का निर्माण करता है, याद रखिए। तो दो बार निषेचन होता है किसमें? एंजियोस्पर्म्स में, यानी आवृत बीजी पादपों में ही क्या होता है, यानी पुष्पीय पौधों में भी क्या होता है, डबल फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया होती है। और याद रखिए डबल फर्टिलाइजेशन की खोज नावाश्चिन ने फ्रिटिलेरिया नामक प्लांट के अंदर किया था, ठीक है, खोज किया था, याद रखिए। डबल फर्टिलाइजेशन की खोज नावाश्चिन ने, किसने? नोवाश्चिन नाम के साइंटिस्ट ने क्या किया था, फ्रिटिलेरिया नामक प्लांट के अंदर इसको खोजा था सबसे पहले, ठीक है। और फ्रिटिलेरिया क्या है, एक एंजियोस्पर्मिक प्लांट होता है, याद रखिए। तो 21 का सी यहां पर राइट ऑप्शन हो गया, रखिए, ठीक है। अगला प्रश्न, द्विनिषेचन का तात्पर्य है। जैसा कि मैंने अभी बताया कि द्विनिषेचन का मतलब ही समझ में आ रहा है कि यहां पर दो बार निषेचन होगा, द्वि माने दो और निषेचन माने निषेचन होना। और निषेचन आप जानते हैं कि नर युग्मक मादा युग्मक युग्मक से जुड़कर ही क्या बनाएगा, एक युग्मनज बनाएगा, जाइगोट बनाएगा, ठीक है। तो जाइगोट बनना ही क्या कहलाता है, यानी नर युग्मक का मादा युग्मक से मिलना ही निषेचन यानी फर्टिलाइजेशन कहलाता है, ठीक है। तो आप जानते हैं कि मैंने अभी बताया कि एक नर युग्मक अंडकोशिका से और एक नर युग्मक किससे, द्वितीय केंद्रक के साथ क्या करेगा, फ्यूजन करेगा। तो यहां पर बी इज राइट ऑप्शन कर, एक नर युग्मक अंडकोशिका से तथा दूसरा या दूसरा दूसरे का द्वितीय केंद्र के साथ संयोजन ही द्विनिषेचन कहलाता है, याद रखिए, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा और एक्सप्लेन करेंगे इसको, बना देते हैं बेटा यहां पर डायग्राम एक अच्छा सा। इसमें आप जानते हैं ये सिनर्जिड सेल्स हो गई, ठीक है, ये अंडकोशिका हो गई, ये इसकी सहायक कोशिका हो गई, ये हो गया सेकेंडरी न्यूक्लियस यानी द्वितीयक केंद्रक, द्वितीयक।
द्वितीय केंद्रक हो गया, ठीक है। ये आपकी प्रतिमुख कोशिकाएं हैं, दैट मीन एंटीपोडल सेल, प्रतिमुख कोशिकाएं, प्रतिमुख कोशिकाएं, और ये अंड कोशिका यानी एग है, अंड है, ठीक है, और ये आपकी सहायक कोशिका है। इतनी बात क्लियर है। आप जानते हैं कि जब पॉलन ग्रेन जो होता है ना, पॉलन ग्रेन जो होता है उसमें पॉलन ट्यूब होती है, और पॉलन ट्यूब में दो न्यूक्लियस बनते हैं, याद रखिए, दो मेल न्यूक्लियाई होते हैं, टू मेल न्यूक्लियाई, ठीक है, <clears throat> टू मेल न्यूक्लियाई होते हैं। तो एक मेल न्यूक्लियस क्या करता है, एक मेल न्यूक्लियस क्या करता है, एक मेल न्यूक्लियस फ्यूजन करता है द्वितीय केंद्रक के साथ, ठीक है। तो यहां पर क्या हुआ, वन टाइम निषेचन हुआ, यानी नर युग्मक मादा युग्मक से मिला, और इसके द्वारा जो स्ट्रक्चर बना वो बना एंडोस्पर्म। क्या बना, एंडोस्पर्म, ठीक है, याद रखिए। और जो द्वितीय केंद्रक, सॉरी दूसरा जो केंद्रक है पॉलन ग्रेन का, वो क्या करेगा, ये फ्यूजन करेगा अंड कोशिका से। किससे फ्यूजन करेगा, अंड कोशिका से। तो यहां पर क्या हुआ, एक टाइम, और ये हो गया टू टाइम, ठीक है, दूसरी बार। तो यानी एक केंद्रक ने, परागकण के एक केंद्रक ने फ्यूजन कर लिया, संयोजन कर लिया द्वितीय केंद्रक के साथ, ठीक है, और एक केंद्रक ने क्या किया, अंड कोशिका के साथ फ्यूजन कर लिया। इसने एक केंद्रक ने द्वितीय केंद्रक के साथ फ्यूजन करके भ्रूणपोष बना दिया, एंडोस्पर्म बना दिया, और एक ने अंड कोशिका से जुड़कर क्या बना दिया, एम्ब्रियो बना दिया, यानी भ्रूण बना दिया, याद रखिए, ठीक है। तो यानी याद रखिए कि यहां पर क्या हुआ है, दो बार निषेचन हुआ है, टू टाइम्स, और ऐसा केवल पुष्पीय पौधों में यानी फ्लावरिंग प्लांट्स में ही पॉसिबल होता है, अर्थात एंजियोस्पर्म्स में। फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर बाकी जितने भी ऑल ओवर प्लांट्स आए, एल्गीज आए, टेरिडोफाइट आए, ब्रायोफाइट आए, जिम्नोस्पर्म आए, इनमें किसी में इस तरीके की प्रतिक्रिया नहीं देखी गई, इनमें किसी में ऐसी कंडीशन नहीं पाई जाती। दोहरा निषेचन इनमें सभी में अनुपस्थित होता है। केवल का केवल जो पुष्पीय पादप होते हैं, यानी जो पुष्प वाले पादप हैं अर्थात आवृत बीजी पौधे हैं, उनके अंदर ही ये प्रक्रिया संपन्न होती है और इसी इन्हीं के अंदर द्विनिषेचन की प्रक्रिया होती है। यानी एक नर युग्मक अंडकोशिका से संयोजन करेगा और दूसरा केंद्रक क्या करेगा, नर का द्वितीय केंद्रक के साथ फ्यूजन संयोजन करेगा, भ्रूण कोश के कह सकते हैं, ठीक है, याद रखिए। अगला प्रश्न है 2022 में पूछा गया है, भ्रूणपोष की कोशिकाएं होती हैं, यानी आवृत बीजी पौधे का भ्रूणकोश होता है, या करके लिखा हुआ है। इस तरीके से प्रश्न आया था आपका 2022 में, बोर्ड एग्जाम में कह सकते हैं, ऑब्जेक्टिव में आया है। ये अभी हम लोग पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन के ऑब्जेक्टिव को ही हम लोग डील कर रहे हैं, ठीक है। हर एक चैप्टर से हम लोग ऑब्जेक्टिव उठाएंगे और धीरे धीरे करके कवर करेंगे। तो डेली की डेली सब लोग साढ़े सात बजे ज्वाइन किया करो, ठीक है। डेली की डेली सब लोग जितने भी जुड़े हुए हैं, जितने मेरे छात्र, प्यारे प्यारे छात्र जुड़े हुए हैं सभी से रिक्वेस्ट है कि सब लोग साढ़े सात बजे ही जुड़े, ठीक है। डेली की डेली क्लास चलेगी, सब लोग जुड़ जाएं। अब ऐसा नहीं कि आप नोटिफिकेशन का इंतजार करें, एक बार चेक कर लिया करें यूट्यूब पे जाके, ठीक है। कभी-कभी नोटिफिकेशन ऑफ रहता है तो, तो आपको पता नहीं चल पाता है, तो आप लोग साढ़े सात बजे चेक कर लिया करो, साढ़े सात से सात पैंतालीस के बीच में आप चेक कर लिया करो कि आज क्लास है कि नहीं है, ठीक है। हाँ, तो भ्रूणपोष की कोशिकाएं, एंडोस्पर्म की बात करते हैं। एंडोस्पर्म, भ्रूणपोष, याद रखिए। अब थोड़ा सा पीछे बढ़ते हैं। यहां पर जो अभी हमने प्रक्रिया बताई आपको कि द्विनिषेचन की, यानी एक नर युग्मक, आप जानते हैं नर युग्मक, युग्मक कैसे होते हैं, अगुणित होते हैं, ठीक है। तो एक अगुणित युग्मक, और आप जानते हैं कि द्वितीयक केंद्रक कैसा होता है, डिप्लॉइड होता है, द्वितीयक होता है। तो आप जानते हैं कि एक युग्मक अगुणित है और एक युग्मक द्विगुणित है, यानी टू एन प्लस एन कितना हो जाएगा, थ्री एन हो जाएगा, थ्री एन हो जाएगा ना, ट्रिप्लॉइड स्ट्रक्चर बन जाएगा ना। इसी को बोलते हैं ट्रिपल फ्यूजन। क्या बोलते हैं, ट्रिपल या त्रि, त्रि संयोजन इसको आप बोल सकते हैं। तो यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ है कि भ्रूणपोष की कोशिकाएं होती हैं, द्विगुणित होती हैं, बहुगुणित होती हैं, त्रिगुणित होती हैं, अगुणित होती हैं। चार ऑप्शन है आपके पास, फटाफट कमेंट करके बताओ। अब तो समझ ही गया होगा कि कौन सा आंसर यहां पर ठीक होगा। तेईस का डी बता रहे हैं, कायरा बता रही हैं तेईस का डी। बाकी लोग भी आंसर करें, उसके बाद क्लास ऑफ हो जाएगी, आंसर कर दें सब लोग, ठीक है। उसके बाद अपनी अपनी पढ़ाई करें या खाना खाएं, ठीक है, पढ़ें या फिर रेस्ट करें, ठीक है। कायरा सर ये होगा आंसर तेईस, तेईस का मल्टी सेलर, मल्टी सेलर कहां पर होगा, मल्टी सेलर, मल्टी न्यूक्लिएटेड नहीं होगा बेटा, मल्टी तो नहीं होगा। मैंने कहा कि एंडोस्पर्म है, एंडोस्पर्म कैसे बनता है, एक नरयुग्मक, अगुणित नरयुग्मक कामा सेकेंडरी न्यूक्लियस, यानी टू एन, तो एन आपका मेल गैमीट है, मेल न्यूक्लियाई है, और प्लस टू एन ये सेकेंडरी न्यूक्लियस है। इससे क्या बना है, ट्रिपल, ट्रिप्लोइड स्ट्रक्चर बनना है ना, थ्री एन स्ट्रक्चर बनना है। तो सीधी सी बात है कि यहां पर right, right option is C, त्रिगुणित ट्रिप्लॉइड स्ट्रक्चर, ट्रिप्लॉइड स्ट्रक्चर होगा, त्रिगुणित स्ट्रक्चर है। भ्रूणपोष क्या है, त्रिगुणित स्ट्रक्चर है। और एक बात खास बात बता दें, एंडोस्पर्म न्यूट्रिटिव टिश्यू होता है, न्यूट्रिटिव, न्यूट्रिटिव टिश्यू, यानी पोषक ऊतक होता है, पोषक ऊतक होता है। करता क्या है, जो भ्रूण विकसित हो रहा है भाई, एक युग्मक ने क्या किया, सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ द्वितीयक केंद्रक के साथ फ्यूजन कर लिया और उसने एंडोस्पर्म बना दिया, भ्रूणपोष बना दिया। और जो दूसरा जो केंद्रक है परागकण का, उसने क्या किया, अंड के साथ यानी एग के साथ फ्यूजन करके भ्रूण बना लिया। तो जो भ्रूण बना है, ठीक है, जो भ्रूण बना है जो कि एक डिप्लॉइड स्ट्रक्चर है, इस भ्रूण को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का काम एंडोस्पर्म का होता है, याद रखिए। तो न्यूट्रिटिव टिश्यू है जो कि विकसित भ्रूण को पोषण प्रदान करता है, याद रखिए, ठीक है। तो यानी एंडोस्पर्म क्या है, एक पोषक, पोषक ऊतक है जो कि विकसित भ्रूण को न्यूट्रिशन प्रोवाइड यानी पोषक प्रदान करता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, बहुभ्रूणता खोजी गई, पॉली एम्ब्रियोनी, पॉली, उसके बाद क्लास ऑफ हो जाएगी, चिंता ना करें, एक दो क्वेश्चंस और हैं, बोलो सब लोग डील कर लें, उसके बाद हम लोग ऑफ कर देंगे। ये आपका प्रश्न है चौबीस, चौबीसवां प्रश्न है, बहुभ्रूणता खोजी गई, किसके द्वारा खोजी गई? ल्यूवेनहॉक द्वारा खोजी गई, पी महेश्वरी यानी महेश्वरी द्वारा खोजी गई, बिंकल द्वारा खोजी गई, कूपर द्वारा खोजी गई, याद रखिए, बताइए। तो आप याद रखिए, तो जो बहुभ्रूणता है पॉली एम्ब्रियोनी जो है वो ल्यूवेनहॉक के द्वारा खोजी गई थी, याद रखिए, ठीक है। एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक नाम के जो साइंटिस्ट है उन्होंने इसको सबसे पहले खोजा था। तो पॉली एम्ब्रियोनी किसने खोजा है सबसे पहले? ल्यूवेनहॉक ने खोजा है, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये सेशन आपके लिए important रहा होगा, आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो लाइक जरूर कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर जरूर कर दीजिए, जिससे कि उनका भी लाभ हो सके और वो एग्जाम अच्छे से क्रैक कर पाएं। यानी बोर्ड एग्जाम जो सर पर हैं आपके, फरवरी में एग्जाम हो जाएंगे, तो सभी लोग हम्बल रिक्वेस्ट है, सभी लोग शेयर करें इस वीडियो को, इस सेश-, इस सेशन को, और डेली, डेली टू डेली यहाँ पर साढ़े सात बजे आप हमसे जुड़ें, ठीक है, शाम के साढ़े सात बजे यहाँ पर डेली की क्लास चलती है। और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हैं, ठीक है। पी महेश्वरी एम्ब्रियोलॉजिस्ट कहलाते हैं, वो अच्छी बात है, लेकिन पॉली एम्ब्रियोनी की खोज जो थी वो ल्यूवेनहॉक ने की थी, याद रखिए। पी महेश्वरी को एम्ब्रियोलॉजिस्ट कहा जाता है, भारतीय भ्रूणकी का या भ्रूण विज्ञान का जनक कहा जाता है पंचन महेश्वरी को, याद रखिए, ठीक है। हाँ, तो पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन जो होता है, पुष्पीय पादपों में जो लैंगिक जनन होता है ठीक है, पुष्पीय पादपों में जो लैंगिक जनन होता है, यानी जो चैप्टर आपका है, ठीक है, उसमें ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन थे आपके, यानी बहुविकल्पीय प्रश्न है जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा important और खास है। ये हमारा इस चैप्टर का दूसरा लेक्चर था ये, ठीक है। इसको शेयर करिए, लाइक करिए और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, all the best बच्चों, गुड नाइट। मिलते रहेंगे इसी तरीके से लाइव सेशंस में, इसी जुनूनियत के साथ आपके सपोर्ट में हम खड़े हुए हैं, ठीक है। Thank you, all the best.